ग्वालियर में एंटी भूमाफियाओं के खिलाफ जहां कार्रवाई की जा रही है, वहीं दूसरी ओर शासन और प्रशासन द्वारा भूमाफियाओं को संरक्षण भी दिया जा रहा है। ग्वालियर में महाराजवाड़ा ग्वालियर का हृदय स्थल माना जाता है और हाईकोर्ट के द्वारा निर्देश दिए गए हैं कि किसी भी प्रकार का कोई भी नवनिर्माण महाराजवाड़े पर नहीं किया जा सकता। लेकिन ग्वालियर में कुछ भूमाफियाओं ने शासन और प्रशासन से सांठगांठ कर छापाखाने के सामने नई दुकानों का निर्माण कर लिया है। नगर निगम का यह नियम है कि यदि कोई बिल्डिंग या मल्टी बनाई जाती है या मार्केट बनाया जाता है तो उसमें गाड़ी पार्किंग की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। और निगम ने यह भी नियम बनाया है कि यदि कोई नवनिर्माण बिल्डिंग की जाती है तो पाँच मीटर की जगह छोड़ी जाती है, लेकिन भूमाफियाओं ने ना तो पाँच मीटर की जगह छोड़ी है और ना ही पार्किंग की व्यवस्था की है। यह पूरी समस्या हमने एक साल पहले ग्वालियर सांसद विवेक नारायण सेजवलकर के सामने रखी थी, तो उन्होंने हमसे कहा था कि मुझे इस बात की जानकारी नहीं है और यदि ऐसा कोई गैरकानूनी काम हुआ है तो उस पर मैं सख्त से सख्त कार्रवाई करूंगा। यही बात हमने एक साल पहले कमिश्नर संदीप माखिन और क्षेत्रीय विधायक कांग्रेस के प्रवीण पाठक से भी कही थी। उन्होंने यह कहा था कि हमारे संज्ञान में कुछ भी नहीं है और इस पर उचित कार्रवाई की जाएगी। इस बात को एक वर्ष बीत गया है। हमने फिर ग्वालियर सांसद विवेक नारायण सेजवलकर से पूछा तो आज भी यही कह रहे हैं कि मेरे संज्ञान में कुछ भी नहीं है। यही पूरा मामला जब हमने नए कमिश्नर आए विवेक वर्मा से पूछा तो उन्होंने कहा कि आपके द्वारा मेरे संज्ञान में आया है, मैं उचित कार्रवाई करूंगा। इससे क्या यह माना जाए कि यह सब माफियाओं का सांठगांठ के नतीजा है?
नहीं, संज्ञान में आपने दे दी है, हम बिल्कुल उसको देख लेते हैं। छापा खाने के सामने है, हम इसको अभी हमारे अधिकारी नोट कर रहे हैं, उस पर जो भी यथाशीघ्र कार्रवाई होगी नियमानुसार करवाते हैं इसको।
क्योंकि सर वो ऐसा लग रहा है कि वो आज तक ये कार्रवाई हुई नहीं है। काफ़ी देर हमने कई बार दिखा चुके हैं अपने चैनल पे।
नहीं ठीक है, बिल्कुल हम इसको इसको नोट कर लेते हैं, जो भी नियमानुसार कार्रवाई होगी हम करेंगे इसको।
अच्छा दूसरे सर आपका।